इस्राइल हमास चुद्ध की वज़े से हिजबुल्ला और इस्राइल जंग की मुहाने पर खड़ें दोनों के वीश लगातार भीशण हमले हो रहे हैं और ऐसा माना जा रहा है कि इस्राइल कभी भी हिजबुल्ला के उपर आक्रमण कर सकता है लेकिन इस सब के बीच हिजबुल्ला भी लगातार उत्री इस्राइल को हमलों से दहलाने में लगा हुआ है इसी कड़ी में हिजबुल्ला ने आईडियेफ की जारित मिलिटरी बेस पर दरजनों रॉकेट दा गे हैं इसके साथ ही हिजबुल्ला ने नकौरा नौसैनिक अड़े पर भी गोला वारूत की जड़ी लगा दी है हिजबुल्ला का कहना है कि उसने इस हमले में इस्राइली सैनिकों के जमावडे पर हमला किया है साथ ही कबजे वाले कफार चौबा हिल्स पर समाकवा साइट पर भी हिजबुल्ला ने आईडियफ पर सीधा हमला किया हिजबुल्ला का ये भी कहना है कि उसने आईडियफ के रुएसित अल आलम मिलिटरी साइट पर हैवी मशीन गन से हमला किया वहीं कबजे वाले शीबा फार्म्स में भी कुछ ऐसा ही नजारा था। यहां पर हिजबुल्ला ने जिबडाइन सेन इचोकी पर तावड तोड गोला बारूद और रॉकेट बरसाएं हैं। इसको लेकर लेबनान के मीडिया हाउस अल मयादीन ने भी अपनी एक रिपोर्ट में कहा कि दक्षडी लेबनान से इसरायल के पश्चिम अल जलील पर रॉकेट का पूरा पूरा जत्था दागा गया है। इन हमलों को लेकर खुद इसरायली मीडिया का कहना है कि गौर्नौट, हागलिल और गौरेन में हवाई हमलों के साइरन बजने लगे थे। मीडिया रिपोर्ट के मताबिक IDF ने खुद 25 हवाई औबजेक्ट्स को पश्चिमी अल जलील की तरफ इंस्पेक्ट किया। टाइमस ओफ इसरायल ने अपने एक रिपोर्ट में कहा है कि हिजबुला ने उत्री इसरायल पर करीब 45 रॉकेट फायर किये। इस हमले से पहले IDF ने ड्रोन हमले में हिजबुला के फील्ड कमांडर अबबास इबराहिम हमजा हमजा हमादा को मार गिराया था। जिसके बाद हिजबुला ने ये हमला किया है। IDF ने हिजबुला कमांडर अबबास इबराहिम को दक्षडी लिबनान के डेयर किफा में धेयर किया। और इसके बाद हिजबुला ने इजबुला के गैलीली पर दो पहर दो बच कर 30 मिनट पर करीब 25 रॉकेट फायर कर दिये। इसके बाद इसी इलाके में करीब 20 राकेट और फायर किये गए जिसकी वज़े से आसपास के कई इलाकों में हवाई हमले के साइरन बजने लगे थे हाला कि IDF का कहना है कि इन हमलों में नहीं कोई हताहत हुआ और नहीं कोई नुकसान हुआ है लेकिन बड़ी बात यह कि हिजबुला के रिजनल कमांडर को मार कर IDF को बड़ी कामियाबी मिली है IDF का कहना है कि हमादा हिजबुला की एक रिजनल यूनिट में ऑपरेशन्स का अधिकारी था जो की जोयया इलाके में सक्रिय था यह इलाका दक्षणी लेबनान के डेर किफा इलाके से काफी नजदीक है और यह इलाका इसरायल लेबनान बॉर्डर से बेहदी नजदीक है